जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों सुबह के चार बजे हैं और हम लोग आपके लिए लेके आए हैं आयनिक साम्यावस्था का एक नया वीडियो, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे सम आयन प्रभाव के बारे में। यदि किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन में कोई एक समान आयन देने वाला प्रबल विद्युत अपघट्य घोला जाता है तो वह दुर्बल विद्युत अपघट्य की वियोजन की मात्रा को घटा देता है। बच्चों इसको हम लोग स्पष्ट करेंगे एक उदाहरण की सहायता से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दुर्बल विद्युत अपघट्य के रूप में हमने एसिटिक अम्ल लिया है जो साम्यावस्था प्रदर्शित कर रहा है एसीटेट ऋणायन और एच धनायन के साथ में। क्या यह आपको स्पष्ट है बच्चों? दुर्बल विद्युत अपघट्य वे होते हैं जो पूर्ण रूप से वियोजित नहीं होते, अपूर्ण वियोजित होते हैं। क्लियर है आपको? और ये हमने निकाला है यहाँ पे साम्य अवस्था स्थिरांक। यहाँ पे आप जानते हैं के जो होता है साम्य अवस्था स्थिरांक इज इक्वल टू होता है उत्पाद का सक्रिय द्रव्यमान या उत्पाद की मोलर सांद्रता डिवाइड बाय अभिकारक की मोलर सांद्रता या फिर सक्रिय द्रव्यमान। ये आपको हम लोग पहली वीडियो में बता चुके हैं। जिसको साम्य अवस्था स्थिरांक निकालना नहीं आता है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इस वीडियो के लिंक से इसको देख सकता है। जो हमने यहाँ पर क्या किया, इस दुर्बल विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन में हम लोगों ने एक HCl, ये हमारा प्रबल विद्युत अपघट्य होता है आप जानते हैं, तो यहाँ पे इस दुर्बल विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन में एक प्रबल विद्युत अपघट्य HCl को हमने मिला दिया। HCl प्रबल है तो ये पूर्ण रूप से वियोजित होगा H plus और Cl minus से। बच्चों मैंने H plus को घुमा के इधर लिख दिया है, कारण है बाद में बताऊंगा। तो एक चीज देखिए कि जब आपका कोई भी अभिक्रिया साम्यावस्था में होती है तो वहां पर उत्पाद की सांद्रता सदैव बराबर होती है अभिकारक की सांद्रता की, क्योंकि ये दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं जो वहां पर आयनिक साम्यावस्था को प्रदर्शित करते हैं और इसीलिए हमेशा किसी भी साम्यावस्था प्रक्रम में साम्यावस्था स्थिरांक का जो K का मान होता है वह सदैव निश्चित रहता है, नियत ताप पर यह कभी नहीं बदलता। क्या यह आपको स्पष्ट है? तो पहली अभिक्रिया के लिए हमारा ये साम्यावस्था स्थिरांक आया था। अब हमने इसमें बाद में मिला दिया प्रबल विद्युत अपघट्य HCl। तो आप यहां पर देख सकते हैं HCl के मिलाने से इस जलीय विलयन में अब क्या हुआ सर कि आपके H आयन की सांद्रता बढ़ गई है। पहले H आयन केवल इतना था, लेकिन HCl ने आपको बहुत ज्यादा मात्रा में H आयन प्रदान किया है जो इस पूरे जलीय विलयन में H आयन की सांद्रता को बढ़ा देगा।
आप जानते हैं कि ये हमारे उत्पाद है। सर अगर एच आयन की सांद्रता बढ़ेगी तो उत्पाद की कुल मिला के सांद्रता बढ़ जाएगी। तो जब यहां पर एच आयन का मान बढ़ जाएगा, ये देखिए यहाँ पे अगर एच आयन की मात्रा मैं यहाँ पे और लिख दूं, एच आयन जो हमको यहां से मिला है, तो बताइए जो अब यहाँ पे साम्यावस्था स्थिरांक होगा उसका मान आपको कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। ये देखिए मैं एच आयन यहाँ पे दो बार लिख रहा हूं। तो अब आप बताइए कि इस दुर्बल विद्युत अपघट्य के लिए जो यहाँ पे साम्यावस्था स्थिरांक है के और के डैश के मान क्या दोनों बराबर आएंगे? तो जवाब है बिल्कुल सही, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि इस वाले के डैश में एच आयन की सांद्रता जो है बढ़ गई है, जिसकी वजह से के डैश का मान कभी भी के के बराबर नहीं होगा। अर्थात दुर्बल विद्युत अपघट्य एसिटिक अम्ल के लिए साम्यावस्था स्थिरांक के का मान बदल चुका है। अब आप जानते हैं ला सेतालिये ने आपको बताया था, अभी स्पष्ट किया था कि वो कहता है कि हमेशा साम्यावस्था विद्यमान रहती है और अगर कोई साम्यावस्था को विचलित करता है तो यह उस कारक का विरोध करती है। कारक कौन है? समान आयन H plus. तो जब आप देखिए यहां पर सांद्रता बढ़ जाएगी उत्पाद की और अभिकारक की कम हो जाएगी, तो सांद्रता को बराबर करने के लिए यहां पे अभिक्रिया साम्य अवस्था जो है वह विस्थापित होगी पश्च दिशा में, बैकवर्ड दिशा में, यानी कि अब आपकी जो अभिक्रिया है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में जाने लगती है। ये याद रखिएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में मैं डार्क कर रहा हूं, देखो रेड कलर से। तो इस डायरेक्शन में जब जाएगी तो देखिए ये वाला एसिटेट आयन इस एच आयन के साथ जुड़ जाएगा और फिर से बना लेगा आपका एसिटिक अम्ल दुर्बल विद्युत अपघट्य। तो जब अभिक्रिया बैकवर्ड पश्च दिशा में जा रही है तो आपको ज्यादा क्या मिलेगा, अभिकारक या उत्पाद? बिल्कुल सही सर, अभिकारक की मात्रा बढ़ने लगेगी, ये बढ़ जाएगा बेटा, दुर्बल विद्युत अपघट्य एसिटिक अम्ल की मात्रा बढ़ जाएगी और इस उत्पाद की मात्रा जो है वो कम हो जाएगी। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि जो प्रबल विद्युत अपघट्य से आपका समान आयन आया उसने साम्यावस्था को जो है विचलित किया। साम्यावस्था अपने आप को बरकरार रखने के लिए, विद्यमान रखने के लिए इसका विरोध करती है एच आयन का, जिसकी वजह से साम्यावस्था जो है पिछली बैकवर्ड डायरेक्शन में, पश्च दिशा में स्थापित हो जाती है। और पश्च दिशा में जाने का तात्पर्य यह है कि यहाँ पे दुर्बल विद्युत अपघट्य का जो वियोजन पहले हो रहा था वह कम हो जाएगा, क्योंकि बच्चों ये तो आपस में जुड़ के ये बनाने लगे हैं ना, तो इस कारण क्या होगा, आप कह सकते हैं कि इसकी मात्रा बढ़ने का कारण यह है कि दुर्बल विद्युत अपघट्य का वियोजन कम हो गया है इस समान एच आयन के कारण। क्या अब आपको ये परिभाषा स्पष्ट हुई?
तो अब आते हैं बच्चों निष्कर्ष पे। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि सम आयन प्रभाव को समझने के बाद हमें क्या मालूम पड़ा। पहला है बच्चों, साम्यावस्था के लाशतालीय नियम की पुष्टि करता है सम आयन प्रभाव। सम आयन प्रभाव ये बात बताता है कि आपकी साम्यावस्था को स्थापित करने के लिए दिया गया लाशतालीय का नियम पूर्ण रूप से बिल्कुल सत्य है, सही है। प्रबल विद्युत अपघट्य द्वारा दुर्बल विद्युत अपघट्य की वियोजन दर में हुई कमी को स्पष्ट करता है। अभी आपको बताया था बच्चों उदाहरण की सहायता से भी और समीकरण की सहायता से भी। अब लेते हैं बच्चों सम आयन प्रभाव की उपयोगिता की। सर ये आपने पढ़ा तो दिया, सम आयन प्रभाव क्या होता है, समझ में भी आ गया, निष्कर्ष भी आ गया, पर पढ़े क्यों, कहाँ हमारे काम का है ये, बेकार है जी ये। नहीं बेटा ये बेकार नहीं है, बहुत काम का है। तो जान लो कहाँ कहाँ काम आता है तुम्हारा और हमारा सम आयन प्रभाव। पहला है बच्चों साबुन के निर्माण में, साबुन बनाने में सम आयन प्रभाव का बहुत ज्यादा उपयोग है। अगली वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि अगर सम आयन प्रभाव ना होता तो हमारे हाथ में कभी साबुन नहीं आ पाता। मजाक कर रहे हो? नहीं बच्चों, बिल्कुल सच कह रहा हूं, दिखाऊंगा मैं आपको ये आने वाली अगली वीडियो में। दूसरा है नमक के शुद्धिकरण में, जो आप और हम देश का नमक खाते हैं ना, सफेद सफेद चमकीला, हाँ वो नमक सफेद ना होता अगर हमारा सम आयन प्रभाव अपना प्रभाव ना दिखाता। और तीसरा है बच्चों, जो आप अम्लीय और क्षारीय मूलकों की पहचान करते हैं, हाँ वही जिसमें मैडम और सर ने आपको पुड़िया दी होगी, तो उसमें आपने देखा होगा कि समूह दो और समूह चार के क्षारीय मूलकों की पहचान करने में सम आयन प्रभाव अपना असर दिखाता है। तो बच्चों क्या आपको स्पष्ट है हमने आज क्या सीखा? हमने सीखा सम आयन प्रभाव क्या होता है, कहाँ लगता है, स्पष्ट है आपको। उसको पढ़ने से हमको क्या नतीजे मिलते हैं, क्या हमको स्पष्ट होता है। और हमने अगला पढ़ा सम आयन प्रभाव के प्रयोग, उपयोगिता, कहाँ कहाँ हम उसको प्रयोग में ला सकते हैं। तो उम्मीद है आज के बाद कभी भी आपको सम आयन प्रभाव में कोई समस्या नहीं आएगी।